Cetaphil से रिलेटेड मुझे बहुत सारे ऐसे Question आ रहे थे जिसका मैं आंसर मैं ज़रूर दे रही थी, लेकिन कुछ लोगों को बहुत सारे डाउट्स अभी भी हैं। सो मैं इसलिए ये वीडियो लेकर आई हूँ आप सभी के लिए जो डाउट्स आपको cetaphil मॉइस्चराइजिंग को लेकर है, क्योंकि बहुत सारे Question ऐसे हैं जिनकी जो डाउट्स है वो अभी तक क्लियर नहीं हो पा रहे हैं। जैसे कि किसी ने मुझसे पूछा कि क्या ये सेंसिटिव स्किन के लिए सेफ़ है या नहीं है, और कुछ लोगों ने मुझे पूछा कि मेरे फेस पे पिंपल है तो क्या मैं इस मॉइस्चराइजर को पिंपल्स के फेस पे यूज़ कर सकते हैं या नहीं, या फिर मुझे किसी ने ये पूछा क्या इस क्रीम को लगाने के बाद कोई साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं या नहीं। तो ऐसे बहुत सारे Question हैं जो कि मुझसे आप लोगों ने ही पूछा है, लेकिन आपको अभी तक वो डाउट्स क्लियर नहीं हुए हैं। सो इस वीडियो में आपको मैं वो डाउट्स को पूरे तरीके से क्लियर कर दूंगी, जिससे कि आपको उस क्रीम को लेकर, cetaphil क्रीम को लेकर कोई भी आज के बाद कोई परेशानी नहीं आएगी। तो वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें। Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं ज्योति और आप देख रहे हैं information and guide, no fake no wrong, only right information and guide. So दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया कि cetaphil मॉइस्चराइजिंग क्रीम के बारे में मुझसे बहुत डिफरेंट डिफरेंट सवाल पूछे जा रहे थे जिनके डाउट्स अभी भी क्लियर नहीं हुए हैं। तो मैं आज इस वीडियो से आपको वो सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगी। अगर आप ये मॉइस्चराइजिंग क्रीम यूज़ करते हैं और उसके बाद भी आपको कोई डाउट्स हो रहा है कि इसे यूज़ करना चाहिए या नहीं, या फिर ये साइड इफेक्ट हो सकता है कि नहीं स्किन में, या फिर इसको लगाना कितने लंबे समय तक है, तो इन सारे सवाल का जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा इन तक जरूर देखें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको इसी तरीके के लेटेस्ट वीडियो हमारे जल्द से जल्द आपके नोटिफिकेशन बेल पे मिलती रहे। आपका कोई भी सवाल हो आप हमारे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके वो सवाल पूछ सकते हैं और साथ ही साथ आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। ईमेल आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डायरेक्ट हमें ईमेल भी कर सकते हैं। तो जल्दी से आप बात कर लेते हैं इस cetaphil मॉइस्चराइजिंग क्रीम के बारे में, जो कि आपको इस वीडियो से बहुत ही इंपॉर्टेंट इसके बारे में पता चलेगी। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं आज का Question, Question नंबर वन, जो कि मैं आपके सामने पढ़ने वाली हूँ, जिन्होंने मुझे लिखा है मुनमुन सेन जी ने। इन्होंने मुझसे Question पूछा है कि कोई साइड इफेक्ट है इस क्रीम को लगाने के बाद, और ये क्रीम जो है ये नॉर्मल क्रीमों की तरह ही है, इसकी खुशबू है या कोई मेडिसिन जैसी खुशबू है, और क्या इसे लगाने से सेफ हो रहेगा या नहीं। तो मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ, ये एक नॉर्मल ही क्रीम जैसा है, इसमें कोई भी खुशबू ऐड नहीं है, ये विदाउट खुशबू है और ये मेडिसिन जैसा भी नहीं, इसके अंदर कोई खुशबू है, मतलब कहने का मतलब ना के बराबर इसके अंदर खुशबू है। ये नॉर्मल क्रीम की तरह ही आप इसे यूज़ कीजिए। और रही बात कि आपको ये सेफ रहेगा कि नहीं, बिल्कुल जी हाँ, ये बिल्कुल सेफ है आपके स्किन के लिए, तो आप इसे लगा सकते हैं। और अब जल्दी से दूसरा Question की बात कर लेते हैं, जिन्होंने मुझसे पूछा है करिश्मा सिंह जी ने मुझसे ये क्वेश्चन पूछा है कि क्या इसको हमेशा लगा सकते हैं और क्या कुछ दिनों तक लगाना है। मतलब इनका कहने का मतलब ये है कि क्या इसे हमेशा लगाना है या कुछ दिनों तक लगाना है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये आप रेगुलर जैसे आप क्रीम लगाते हैं कोई भी जो हैबिट में होती है वैसे ही इसको आपको लगाना है। लेकिन एज पर द रिक्वायरमेंट भी होता है कि आपको स्किन अगर ड्राई लग रही हो या फॉर ईचिंग ईचिंग टाइप की लग रही हो या किसी तरीके से आपको डॉक्टर ने रेकमेंड किया है तब तो आप इसको लगाइए। लेकिन अगर मैं बात करूं ये एक रेगुलर क्रीम की तरह है, आप इसको लगा सकते हैं लंबे समय तक, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन ज़्यादा बेस्ट होगा कि आपको जब रिक्वायरमेंट हो, आपकी स्किन ड्राई हो, जब आपकी स्किन में ईचिंग हो, जब आपकी स्किन केकी टाइप की हो, तभी आप इसको लगाएं तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। तो अब तीसरी क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, जिन्होंने लिखा है मुझे, उनका नाम है नगेंद्र कुमार जी। उन्होंने पूछा है can I use for oily skin. तो मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ कि जी हाँ, ऑयली स्किन के लिए बेस्ट है। मेरी भी ऑयली स्किन है तो मैं इसे यूज़ करती हूँ और ये बहुत ही अच्छा और हेल्दी है और आप इसको यूज़ कर सकते हैं फॉर ऑयली स्किन के लिए। तूना मोहन जी ने मुझसे पूछा है कि मैं एक पिंपल का ट्रीटमेंट कर रहा हूँ तो क्या मैं इस क्रीम का लगा सकता हूँ या नहीं। तो जी हाँ, आप इसे लगा सकते हैं। अगर आप पिंपल्स का ट्रीटमेंट करते हैं तो पिंपल के दौरान जब आप अपने स्किन पे कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करते हैं जो डॉक्टर आपको रिकमेंड करते हैं, तो थोड़ी सी आपकी स्किन पीलिंग टाइप की होने लगती है, यानी कि आपके स्किन से थोड़े से चमड़े निकलने लगते हैं या फिर ड्राइनेस होती है, सिर्फ इसलिए क्योंकि आप पिंपल्स का ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो वो थोड़ा जो दवा होता है, वो जो क्रीम होता है थोड़ा हार्ड होता है, जिससे कि आपकी स्किन में ईचिंग या फिर ड्राइनेस की प्रॉब्लम होती है। उस दौरान आप इस Cetaphil मॉइस्चराइजिंग क्रीम का यूज कर सकते हैं, ये आपके लिए सेफ रहेगा। अब बात कर लेते हैं जिन्होंने मुझसे क्वेश्चन पूछा है, उनका नाम है अर्चना शिंदे। अर्चना शिंदे जी ने मुझसे पूछा है क्या ये कॉम्बिनेशन स्किन के लिए बेस्ट है। तो जी हाँ, ये कॉम्बिनेशन स्किन के लिए बेस्ट है, आप इसे लगा सकते हैं, ये सेफ रहेगा। अब पांचवा क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, जिनका नाम आ रहा है राइजिंग सुपरस्टार। तो उन्होंने मुझसे पूछा है दी मेरी sensitive and acne prone skin है, पिंपल टाइप्स है, तो क्या मैं इस क्रीम को यूज़ कर सकता हूँ। तो जी हाँ, आप इसे यूज़ कर सकते हैं, ये आपके लिए सेफ रहेगा। जिनके भी पिंपल्स एक्ने की प्रॉब्लम है स्किन पे, जिनको ये दिक्कत आ रही है, एक्ने की प्रॉब्लम है स्किन पे, तो आप इसे Cetaphil मॉइस्चराइजिंग क्रीम को इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको ये बेटर ही देगा और आपके स्किन को हेल्दी एंड ग्लो करेगा। अब बात कर लेते हैं छठवें इस क्वेश्चन की, जिनका नाम आ रहा है उर्मिला पाटिल जी का। तो इन्होंने पूछा है ऑल स्किन में ये लगाना ठीक रहेगा या नहीं। तो जी हाँ, आप इसे ऑल स्किन टाइप्स में लगा सकते हैं, ये किसी भी स्किन के लिए सूटेबल है और आपके ड्राइनेस को ख़त्म करता है, आपकी स्किन को ग्लो एंड हेल्दी बनाए रखता है। सातवें क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, जिनका नाम आ रहा है रागिनी सिंह। रागिनी सिंह ने मुझे पूछा है कि लोशन अच्छा रहेगा या क्रीम, ड्राइनेस सेंसिटिव स्किन के लिए, प्लीज मैम रिप्लाई। तो मैं आपको यहाँ बता दे रही हूँ कि लोशन भी इसका आता है Cetaphil का और इसका क्रीम भी आता है, लेकिन वो जो डॉक्टर आपको रिकमेंड करते हैं आपके स्किन के अकॉर्डिंग, जिससे कि आपको लोशन लगाना पड़ सकता है या फिर आपको क्रीम लगा लगाना पड़ सकता है। लेकिन आप जनरली अगर एज पर द रिक्वायरमेंट की बात की जाए बेसिकली, तो बेसिक रूल के हिसाब से आप क्रीम ले सकते हैं, क्रीम बेस्ट ऑप्शन रहेगा। अब बात कर लेते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की, जिनका नाम आ रहा है सुखेन गरारी जी का। इन्होंने मुझसे पूछा है क्या इसे दिन में लगाने से कोई साइड इफेक्ट हो सकता है? तो मैं आपको बता रही हूँ, चाहे आप दिन में लगाइए या रात में लगाइए, इससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी स्किन पे। इनफैक्ट आप रात को लगा के अगर सोते हैं तो ये आपके स्किन के लिए और भी बेस्ट रहेगा, आपके स्किन में और भी अच्छा मॉइस्चराइजर आ जाएगा। अर्ली मॉर्निंग जब आप उठते हैं तो आपकी स्किन काफ़ी हेल्दी दिखेगी और आपकी स्किन में ड्राइनेस थोड़े कम आएंगे। तो आप रात को लगाइए, दिन को लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। अब लास्ट क्वेश्चन की जल्दी से बात कर लेते हैं, जिनका नाम आ रहा है गाबुदू। इन्होंने पूछा है मैम इसको लगाकर मेकअप कर सकते हैं या नहीं। ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन है, बहुत सारे ऐसे लोग जानते हैं नहीं हैं कि कुछ मॉइस्चराइजिंग क्रीम ऐसे भी होते हैं कि आप उसको लगा के आफ्टर that आप अपने स्किन पे मेकअप कर सकते हैं। स्पेशली लेडीज़ के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। तो अगर जिनको नहीं पता है cetaphil क्रीम के बारे में, इसको लगाने के बाद मेकअप भी कर सकते हैं या नहीं, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक शेयर कर देती हूँ cetaphil की, क्योंकि मेरा ऑलरेडी cetaphil पे एक वीडियो बना रखा है जिनका सवाल मैं आज आप सबके साथ पढ़ रही हूँ। तो आप जल्दी से उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा इस वीडियो के बाद, ताकि आपको सही इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो जैसा कि मैंने बताया, आप इस क्रीम को, cetaphil क्रीम को, मॉइस्चराइजिंग क्रीम को लगाने के बाद भी मेकअप लगा सकते हैं, ये आपके लिए सेफ रहेगा। I hope so आज आपके कुछ डाउट्स क्लियर जरूर हुए होंगे cetaphil मॉइस्चराइजिंग को लेकर। तो आज का वीडियो आप सभी को कैसा लगा जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस, तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक एंड शेयर जरूर करें। और मिलते हैं नए information & Guide के साथ। आज के लिए इतना ही, बाय बाय दोस्तों।